Dosto, aaj ke is video में मैं आपको bataunga कि कैसे आप अपने aadhar card ka password humesha ke liye हटा सकते हैं। दोस्तों, जब भी आप एम aadhar card application से या UIDAI की वेबसाइट से जब भी आप अपने aadhar card को डाउनलोड करते हैं तो वो एक पीडीएफ फाइल में डाउनलोड होता है। तो वहाँ पर जब भी आप उसे ओपन करते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा aadhar card है जो कि पीडीएफ फाइल में है। मैं इसको ओपन करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं this file is protected. तो यहाँ पर ये मुझसे Password मांग रहा है। तो सबसे पहले समझते हैं कि इसका Password क्या होगा और उसके बाद मैं आपको bataunga कि इसे आप हमेशा के लिए इस Password को कैसे हटा सकते हैं, जिससे कि आपको इसे ओपन करने के लिए बार-बार यहाँ पर Password डालना नहीं पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि इसका Password क्या है। तो इसका Password जानने के लिए, तो जैसे कि मान लीजिए आपका नाम अभिषेक है और आपकी डेट ऑफ बर्थ है 2 जनवरी 1990, तो ऐसे में यहाँ पर आपका जो Password होगा वो आपके नाम के शुरू के चार वर्ड जो कि कैपिटल लेटर में होने चाहिए और आपकी ईयर। तो यहाँ पर आपका जो Password है वो इस तरह होगा। तो मैं अपना Password एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो aadhar card है वो ओपन हो गया है। लेकिन यहाँ पर क्या होगा कि जब भी मैं इसे दोबारा से ओपन करूँगा तो ये फिर से मुझसे Password मांगेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि ये आपसे बार-बार Password ना मांगे तो इस Password को आप हमेशा के लिए कैसे हटा सकते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है small P D F dot com. तो यहाँ पर आप थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, ये देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अनलॉक पीडीएफ, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है चूज़ फाइल, तो यहाँ पर आप क्लिक कीजिए और जहाँ भी आपकी जो पीडीएफ फाइल रखी है उसे आप सेलेक्ट कर लीजिए फाइल मैनेजर से। तो यहाँ पर ये मेरा aadhar card है जो कि पीडीएफ फाइल में है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर अपलोडिंग स्टार्ट हो गई है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर अनलॉक पीडीएफ पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको एक बार अपने aadhar card ka password यहाँ पर एंटर करना होगा। तो मैं एंटर कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर एंटर कर दिया है। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है रियली अनलॉक, आपको यहाँ पर क्लिक करना है।
उसका देखिए यहाँ पर लिखा है डाउनलोड फाइल, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। और अगर आप चाहें तो देखिए यहाँ पर लिखा है सेव टू ड्रॉप बॉक्स, आप अपने ड्रॉप बॉक्स में भी इसे सेव कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए लिखा है सेव टू गूगल ड्राइव, आप इसे गूगल ड्राइव में भी सेव कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से अपने फाइल मैनेजर में इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। तो मैं डाउनलोड फाइल पर क्लिक करता हूँ। तो इस तरह आपका जो aadhar card है वो डाउनलोड हो जाएगा और इसका जो Password है वो भी रिमूव हो जाएगा और आपसे बार बार ये Password भी नहीं मांगेगा। ये आपको आपके फाइल मैनेजर में डाउनलोड फोल्डर में आपको मिल जाएगा। मैं देख लेता हूँ कि कहाँ पर है। तो यहाँ पर देखिए aadhar card अनलॉक्ड, ये पीडीएफ फाइल में यहाँ पर डाउनलोड हो गया है। मैं इसे ओपन करता हूँ और देखता हूँ कि ये मुझसे Password मांग रहा है या नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इसने मुझसे Password नहीं मांगा है और ये यहाँ पर ओपन हो गया है। तो दोस्तों इस तरह आप भी अपने aadhar card के Password को रिमूव कर सकते हैं। I hope कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.